दोस्तों, मैं आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताना चाहूँगा कि आप हमारे वीडियो को देखकर कोई भी एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग ना करें। हमने कभी भी हमारे वीडियो से आपको एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हमने हमारे वीडियो से लगातार गोल्ड और सिल्वर के ऊपर हमारा सिर्फ नज़रिया यानी कि विश्लेषण ही शेयर किया है। तो अगर आप हमारा वीडियो देखकर कोई भी ट्रेडिंग करते हो तो आपको अपने रिस्क के अनुसार ही काम करना चाहिए, क्योंकि हमने आपको कभी भी हमारे वीडियो से कोई भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हम ये ज़रूर कहेंगे कि हमने हमारे वीडियो से लगातार इन्वेस्टमेंट की ही बात की है, तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें। दोस्तों, आप वीडियो के अंदर देख सकते हो सिल्वर जब इंटरनेशनल मार्केट में 24.50 डॉलर के पास था। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ 13 मार्च 2024 की, जब हमने हमारे मेंबर्स को सिल्वर के अंदर खरीदारी की राय दी थी। हमने मेंबर्स को ये क्लियरली बताया था कि आपको 24 डॉलर के स्टॉप लॉस से खरीदारी करनी है और आपका टारगेट 25.90 डॉलर का होगा। हमारा ये टारगेट सिल्वर ने लगभग हासिल कर लिया है। उसी तरह से दोस्तों, हमारे मेंबर्स को उसी तरह से आपको भी हमने ये लगातार बताया था कि गोल्ड की ये गिरावट के अंदर यानी कि ये कंसोलिडेशन के अंदर आपको बेचने के बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि गोल्ड के अंदर जो ये गिरावट आ रही है ये उसके दिसंबर 2023 के हाई के ऊपर ही है और गोल्ड इसके ऊपर ही कंसोलिडेट कर रहा है। गोल्ड अभी तेज़ी में है तो पॉसिबल है कि गोल्ड ये गिरावट को एक झटके में रिकवर कर सकता है। और आप देख सकते हो Federal Reserve का डिसीजन आने के बाद गोल्ड ने ये गिरावट को किस तरह से रिकवर कर दिया है। तो मैं आपको यही कंटिन्यूअसली बता रहा था कि ये जो कंसोलिडेशन होगा वहाँ पर आपको बेचने के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो मैं आपको मेरे वीडियो से किस तरह की जानकारी देता हूँ। मैं तो अभी कुछ बोलने वाला नहीं हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो से थोड़ा भी फ़ायदा होता है तो मैं देखना चाहता हूँ कि आप ये वीडियो को कितना लाइक्स देते हो। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने मुझे कंटिन्यूअसली बताया कि आप Federal Reserve के बारे में कंटिन्यूअसली एक ही बातें बार-बार बता रहे हो, लेकिन दोस्तों जो लोग साइकोलॉजी जानते हैं उन्हें पता है कि हमने जो चीज़ें लगातार बताई है वो कितना इम्पोर्टेंट थी और आपने इसे अभी देख भी लिया है।
जो चीज़ इंपॉर्टेंट है उसे मैं मेरे वीडियो के अंदर लगातार रिपीट ज़रूर करूंगा, क्योंकि दोस्तों वो चीज़ को समझना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपको हमारे वीडियो से सीखना है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं सीखना है तो ये आपके ऊपर है। लेकिन जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो चीज़ मैं मेरे वीडियो में लगातार रिपीट करूंगा। कल जो Federal Reserve की मीटिंग का आउटकम सामने आया, ये आउटकम से हमें यही पता चला कि Federal Reserve ने इंटरेस्ट रेट को नहीं काटा ही। उसी तरह से Federal Reserve ने ये भी कहा कि हम इंटरेस्ट रेट को जल्दी नहीं काटेंगे, यानी कि हम जब तक इन्फ्लेशन के ऊपर कंफर्म नहीं हो जाते हैं और हमारा कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ता है कि इन्फ्लेशन नीचे जा रहा है, हम जल्दी इंटरेस्ट रेट को नहीं काटने वाले हैं। दोस्तों मैंने लगातार मेरे वीडियो से आपको यही बताया था और उस वजह से बहुत सारे लोगों ने मुझे यही कहा था कि आप एक ही चीज़ बार-बार क्यों बता रहे हो, लेकिन ये चीज़ अभी आपके सामने है जो मैं आपको लगातार वीडियो से बता रहा था। मैंने आपको क्लियरली कहा था ये जो चीज़ सबको पता है उस चीज़ का मार्केट के ऊपर कोई भी इम्पैक्ट नहीं होगा। और अगर यही Federal Reserve बोलने वाला है तो गोल्ड सिल्वर के अंदर तेज़ी ही होगी, और आपने ये अभी देख लिया है। तो दोस्तों मैं आपको सिर्फ इतना कहूँगा कि जो चीज़ इम्पोर्टेंट है मैं उसे वीडियो के अंदर रिपीट करता रहूँगा। आपको सुनना है तो सुनिए, अगर नहीं सुनना है तो इग्नोर कीजिए। यूट्यूब ने आपको फॉरवर्ड का ऑप्शन दिया है। तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ जो ये मीटिंग से सामने आई वो ये थी कि Federal Reserve अभी भी मानता है कि ये साल तीन बार इंटरेस्ट रेट कट हो सकता है। दोस्तों मैं मेरी बात नहीं कर रहा हूँ, ये Federal Reserve खुद बोल रहा है। पिछले मीटिंग के अंदर भी Federal Reserve ने यही बोला था कि तीन बार इंटरेस्ट रेट कट हो सकते हैं, और ये मीटिंग से भी यही सामने आया है कि Federal Reserve अभी भी मानता है कि ये साल तीन बार इंटरेस्ट रेट कट पॉसिबल है। हमने आपको लगातार बताया था कि गोल्ड उसके दिसंबर 2023 के हाई के ऊपर कंसोलिडेट हो रहा है, तो आपको यहाँ पर मंदी में नहीं आना है। और आप देख सकते हो Federal Reserve की मीटिंग के बाद किस तरह की तेज़ी गोल्ड के अंदर बनी है। ये तेज़ी के अंदर गोल्ड ने नया हाई बनाया है 2223 डॉलर का। गोल्ड की आज की क्लोजिंग महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि आज के हाई से गोल्ड के अंदर बिकवाली आई है। तो अगर आज गोल्ड क्लोजिंग देते समय हाइस के पास जाकर क्लोज होता है तो वो एक बहुत ही अच्छी क्लोजिंग होगी। और अगर गोल्ड आज की क्लोजिंग जहां पर वो आज खुला है वहां पर आके देता है तो वो अच्छी क्लोजिंग नहीं मानी जाएगी।
उसी तरह से आप सिल्वर को भी देख सकते हो। हमने आपको कल के वीडियो में ये क्लियरली बताया था कि सिल्वर के लिए दिसंबर 2023 का क्लोजिंग बेसिस का हाई रेजिस्टेंस का काम किया है, लेकिन उसके पास ही सिल्वर कंसोलिडेट कर रहा है। तो आपको यहाँ पर मंदी में नहीं रहना है। और आप देख सकते हो दो दिन की गिरावट को किस तरह से सिल्वर ने रिकवर किया है और सिल्वर अभी क्लोजिंग बेसिस पर दिसंबर 2023 के क्लोजिंग हाई के ऊपर बंद हुआ है। आज सिल्वर इसी के ऊपर काम कर रहा है। लेकिन जैसे कि हमने आपको बताया, गोल्ड की आज की क्लोजिंग महत्वपूर्ण है, उसी तरह से सिल्वर की आज की क्लोजिंग महत्वपूर्ण है। तो आज की क्लोजिंग का इंतज़ार ज़रूर करते हैं। लेकिन मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मेरा नज़रिया गोल्ड सिल्वर के अंदर फरवरी 2024 के बाद से मंदी का नहीं है और वो अभी भी मंदी का नहीं होगा। अगर आपको मंदी में रहना है तो आप मंदी में रह सकते हो। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.